हेलो हेलो। देखिए आपका ये बिहार एपीओ का मेंस का एग्ज़ाम अगस्त में होने की संभावना है और ऐसी दशा में आपका ये एविडेंस और आईपीसी आईपीसी में कुछ चीज़ें बची हैं और एविडेंस पढ़ाना है और माइनर में कुछ चीज़ें बची हैं। प्रयास हमारा ये रहेगा कि जुलाई लास्ट तक एक्स्ट्रा क्लास लेकर और ये सारे सब्जेक्ट समाप्त कर दिए जाएं। उसी क्रम में आज आईपीसी पढ़ाई जाएगी और आईपीसी में आपका वह चैप्टर अब उठाया जाएगा जहां से मेंस में ज़्यादा क्वेश्चन बनते हैं। आइए जो मेंस में क्वेश्चन बनते हैं वह आपका देखा जाए। आपका अध्याय सत्रह हम शुरू कर रहे हैं, यानी कि आईपीसी का चैप्टर सेवेंटीन। आईपीसी का अध्याय, आईपीसी का अध्याय हमें सेवेंटीन चलना है। हेलो, हाँ रहने, हेलो। आईपीसी का अध्याय सेवेंटीन यानी कि सत्रह चलना है। इस अध्याय में ऑफेंस, ऑफेंसेज अगेंस्ट प्रॉपर्टी का उल्लेख है, यानी कि संपत्ति के विरुद्ध अपराध, संपत्ति के विरुद्ध अपराधों का उल्लेख किया गया है, यानी कि ऑफेंसेज अगेंस्ट प्रॉपर्टी। ये जो सेक्शन दिए गए हैं 378 से लेकर 462, यानी कि 378 से लेकर चार सौ बासठ तक धाराएं दी गई हैं। यहाँ जो जहाँ तक प्रॉपर्टी की बात है, संपत्ति की बात है, संपत्ति या तो मूवेबल हो सकती है यानी कि चल हो सकती है, या इमूवेबल यानी कि अस्थावर या अचल हो सकती है। यानी कि संपत्ति या तो मूवेबल हो सकती है या कौन इमूवेबल हो सकती है। तो जो ये संपत्ति है, चाहे वह चल संपत्ति हो और चाहे वह अचल संपत्ति हो, इनके जो विरुद्ध अपराध किया जाता है उसका उल्लेख ही आईपीसी के सेक्शन 378 से लेकर 462 में किया गया है।
संपत्ति संबंधी अपराधों को आईपीसी के तहत तीन वर्गों में बांटा गया है। पहले वर्ग, पहला वर्ग ऐसा है जिसमें व्यक्ति अपनी संपत्ति से वंचित हो जाता है, अर्थात उसकी संपत्ति छीन ली जाती है। दूसरा वर्ग ऐसा है जहाँ की व्यक्ति की संपत्ति छीनी नहीं जाती बल्कि नष्ट की जाती है, यानी कि संपत्ति के प्रति दोष कारित किया जाता है, मिसचीफ किया जाता है, रिष्टि की जाती है। और तीसरा हम बताएंगे, न तो संपत्ति छीनी गई न ही संपत्ति नष्ट की गई, बल्कि केवल और केवल जो किसी व्यक्ति का प्रॉपर्टी से संबंधित अधिकार है उसका वायलेशन किया जाता है, हनन किया जाता है। इस चैप्टर से निश्चित रूप से आपको कई क्वेश्चन मिलेंगे। क्वेश्चन का मॉडल बना लिया जाए। एक तो परिभाषा पूछा जाता है, दूसरा अंतर पूछा जाता है डिफरेंस, और तीसरे पॉइंट में कुछ समस्या देगा और उस समस्या को आपको सॉल्व करना रहता है। यानी कि तीन व्यू बनाना है। कौन कौन? तो आपका परिभाषा अपराध की, फिर आपका कह सकते हैं कुछ एलेस्ट्रेशन आ जाएगा और यानी कि कुछ समस्याएं, और तीसरा डिफरेंस भी पूछा जाता है। तो आइए आपका शुरू किया जाए। पहला जो संपत्ति संबंधी अपराध दिया गया है वह थेफ्ट है, यानी कि चोरी है। आइए चोरी से शुरुआत किया जाए। अब देखिए कैसे क्वेश्चन बनता है। क्वेश्चन आपका बना लिया जाए और तब आपका कैसे मेंस में लिखेंगे। जो नोट्स आपको दिया गया है उसमें थोड़ा बहुत और आप सुधार कर सकते हैं लिखते समय। तो आइए देखा जाए। सबसे पहले जो परिभाषा है वह चोरी। देखिए क्वेश्चन कैसे बनेगा। चोरी को परिभाषित करते हुए इसके आवश्यक तत्वों का उल्लेख करिए। पहला क्वेश्चन ये बनता है। इसी में पुछल्ला जोड़ देता है कि क्या कोई व्यक्ति अपनी ही संपत्ति की चोरी कर सकता है कि नहीं, आप उदाहरण सहित इसकी व्याख्या करिए, ये पूछा जाता है। यानी कि स्वयं की संपत्ति की चोरी का जो उदाहरण है वह काफ़ी पूछा जाता है। फिर आपका चोरी और उद्यापन यानी कि थेफ्ट और एक्सटार्शन में अंतर पूछा जाता है। तो सबसे पहले हम शुरू करते हैं, आपका चोरी की परिभाषा दीजिए।
देखिए, जब भी इस परिभाषा को लिखिए तो थोड़ा बहुत नोट्स जो दिया गया है भूमिका में आप सुधार कर सकते हैं। देखिए कैसे सुधार कर सकते हैं कि संपत्ति संबंधी अपराधों का उल्लेख सिया आईपीसी के अध्याय सत्रह में दिया गया है, यानी कि चैप्टर सेवेंटीन में, जिसमें सर्वप्रथम अपराध चोरी का है, जिसका उल्लेख सेक्शन 378 से लेकर 382 तक है। ये भूमिका बांधिएगा, फिर एक बार बताया जाए। भारतीय दंड संहिता के 1860 के अध्याय 17 में आपका संपत्ति के विरुद्ध अपराधों का उल्लेख है, जिसमें प्रथम अपराध यानी कि जिसमें सर्वप्रथम अपराध चोरी का दिया गया है, जिसका उल्लेख सेक्शन 378 से लेकर 382 तक में है। फिर आप लिखेंगे कि चोरी की परिभाषा 378 में दी गई है, जो निम्नलिखित हैं, यानी कि भूमिका दो लाइन बांध के और आप 378 आ जाइएगा। अब चोरी की आप प्रयास ये करेंगे कि जो चोरी की परिभाषा 378 में दी गई है, आप मेंस में <clears throat> लिखते समय आप इस परिभाषा को कम से कम रट डालिए और हूबहू परिभाषा लिखिएगा। यानी कि इस परिभाषा को आप क्या करेंगे, रट डालेंगे और आपका हूबहू परिभाषा कम से कम लिखिए। देखिए क्या परिभाषित किया गया है। देखिए, जो कोई जो कोई किसी व्यक्ति के कब्जे में से उस व्यक्ति की सम्मति के बिना कोई जंगम संपत्ति बेईमानी से ले लेने का आशय रखते हुए वह संपत्ति ऐसे लेने के लिए हटाता है, वह चोरी करता है, यह कहा जाता है। अर्थात इसका मतलब ये हुआ कि अगर इस परिभाषा को देखें तो ये परिभाषा लिखेंगे, इन्वर्टेड कामा में लिखेंगे और तत्पश्चात आप पैराग्राफ चेंज करेंगे और लिखेंगे कि उपर्युक्त परिभाषा के विश्लेषणोपरांत चोरी के अपराध के निम्नलिखित आवश्यक तत्व स्पष्ट होते हैं। ये एक लाइन लिखना पड़ेगा। फिर एक बार देखिए, उपर्युक्त परिभाषा के विश्लेषणोपरांत चोरी के अपराध के निम्नलिखित आवश्यक तत्व स्पष्ट होते हैं और एसेंशियल एलिमेंट निकाल लेंगे। अब एक एक एसेंशियल एलिमेंट देखिए। आपका पहला आवश्यक तत्व हो गया आपका संपत्ति का मूवेबल प्रॉपर्टी होना, यानी कि संपत्ति का चल संपत्ति होना। दूसरा आवश्यक तत्व हो गया ऐसी चल संपत्ति का किसी व्यक्ति के कब्जे में होना, पजेशन में होना। तीसरा आवश्यक तत्व हो गया कब्जेधारी की सम्मति के बिना, कब्जेधारी की सम्मति के बिना उस संपत्ति को हटाना, यानी कि हटाना। अगला आपका हो गया ऐसा जो हटाना है वह इस बेईमानी, बेईमानी के आशय से होना चाहिए, यानी कि हटाना जो है वह उ, हटाने में इरादा क्या होना चाहिए, बेईमानी का होना चाहिए, यानी कि बेईमानी का आपका आशय होना चाहिए और आपका ऐसी संपत्ति को हटाया जाना चाहिए। यानी कि अगर हम आपका परिभाषा का विश्लेषण करते हैं तो पांच आवश्यक तत्व निकलते हैं। अब देखिए आपका, अब इन आवश्यक तत्वों की व्याख्या करना है पांच पांच लाइन, और जब भी व्याख्या आप करिए तो जो स्पष्टीकरण दिए गए हैं धारा 378 में, तो व्याख्या करते समय जहाँ जो स्पष्टीकरण सेट होगा उसको लिखना पड़ेगा। अब इसका हम बता भी दें, चल संपत्ति लिखते हैं तो आपका सेक्शन 22 इसमें ऐड करना पड़ेगा। कब्जा लिखते हैं तो 27 लिखना पड़ेगा। इसके बाद बेईमानी लिखते हैं तो आपका 24 कवर करना पड़ेगा, यानी कि कोरिलेट करके लिखना है। और कहाँ से कोरिलेट होगा, ये भी मैं बता दिया हूँ। आइए आपका देखा जाए। पहला आपका पॉइंट है कि संपत्ति का चल संपत्ति रहा होना, अर्थात चोरी का अपराध केवल चल संपत्ति के विरुद्ध किया जा जा सकता है, अचल संपत्ति के विरुद्ध नहीं। चल संपत्ति को इस संहिता की धारा 22 में स्पष्ट किया गया है, जिसके अनुसार ये लिखेंगे, कौन सी धारा ऐड करेंगे? चल संपत्ति में 22, जिसके अनुसार इसके अंतर्गत हर प्रकार की मूर्त या कारपोरल मूर्त संपत्ति आती है, किंतु भूमि या वे चीज़ें जो भूमि से भूबद्ध हो या भूबद्ध किसी चीज़ से अस्थाई रूप से जुड़ी हुई चीज़ें इसके अंतर्गत नहीं आती। अर्थात इसका मतलब ये हुआ कि स्पष्ट कानून ये बताता है कि जितनी मूर्त संपत्तियाँ हैं जिन्हें हम आँख से देख सकते हैं, वे सभी संपत्तियाँ क्या होंगी? चल संपत्ति होंगी। लेकिन कुछ संपत्तियाँ ऐसी हैं जो देखी तो जा सकती हैं लेकिन चल संपत्ति नहीं मानी जाती। तो कौन-कौन संपत्तियाँ इसके अंतर्गत नहीं आती? तो लैंड यानी कि भूमि, दूसरा कौन? भूबद्ध यानी कि अटैच, यानी कि आप तो जिनकी जड़ भूमि में है या जिनकी नींव कहाँ है भूमि में, वह भी चल नहीं है। और जिनकी जड़ या नींव भूमि में है उन वस्तुओं से अस्थाई रूप से जुड़ी हुई वस्तुएँ भी चल अचल संपत्ति मानी जाएगी, चल नहीं मानी जाएँगी। ये परिभाषा अच्छे से लिखेंगे। अब ये है कि अगर आपका कोई एक्सप्लेशन चल संपत्ति को क्लियर करता है तो वह एक्सप्लेशन भी यहाँ ऐड करना पड़ेगा। तो सेक्स इस धारा का, इस धारा मतलब कौन सी धारा चल रही है? 378। इस धारा का स्पष्टीकरण वन में यह बताया गया है कि जब तक कोई वस्तु भूबद्ध रहती है, अचल संपत्ति होने के कारण चोरी का विषय नहीं होती, किंतु ज्यों ही वह भूमि से पृथक की जाती है वह चोरी का विषय होने योग्य हो जाती है।
इसका मतलब ये हुआ कि कोई भी वस्तु जो भूबद्ध हो, यानी कि जिसकी नींव जमीन में हो या जड़ जमीन में हो, आपका उसकी वह अचल मानी जाएगी, चल नहीं मानी जाएगी। लेकिन जैसे ही उसे क्या किया जाता है, जो ही उसे भूमि से क्या किया जाता है पृथक, उस चल संपत्ति का नेचर बदल जाता है और वह अब अचल संपत्ति न होकर, न मानकर कौन मानी जाएगी संपत्ति, चल संपत्ति मानी जाएगी और चोरी का विषय हो सकेगी। आप यहाँ एक उदाहरण आप कह सकते हैं कि सेट कर सकते हैं और वह उदाहरण आप सेट कर सकते हैं अगर समय हो तब। वह उदाहरण जो सेट करेंगे पेड़ वाला करिएगा। एक पेड़ भूमि से लगा है, उसकी जड़ भूमि में है, खड़ा है, वह अचल संपत्ति है, लेकिन जैसे ही भूमि से पेड़ पूरी तरह क्या हो गया, पृथक कर दिया गया, वह चल हो गया और चोरी मानी जाएगी। भले पेड़ लेकर व्यक्ति न भगा हो, लेकिन पूरी तरह पेड़ को ये आवश्यक है कि जमीन से क्या हो गया हो, पृथक। अब आइए, पहला आवश्यक तत्व निकला, दूसरा आवश्यक तत्व है ऐसी संपत्ति को किसी व्यक्ति के पोजीशन में होना, कब्जे में होना, अर्थात चोरी स्वामित्व के विरुद्ध अपराध नहीं है बल्कि कब्जे के विरुद्ध अपराध है। ये पहला पॉइंट अटैक करना है। ओनरशिप के विरुद्ध अपराध नहीं है बल्कि किसके विरुद्ध है, कब्जे के विरुद्ध है। अर्थात चोरी के लिए ये आवश्यक नहीं है कि जिस जिस बस जो वस्तु है वह स्वामी हो, वह व्यक्ति जिसकी वस्तु है, अगर वह कब्जेधारी है तब भी पर्याप्त है, क्योंकि इस चोरी स्वामित्व के विरुद्ध अपराध न होकर किसके विरुद्ध अपराध है, आपका कब्जे के विरुद्ध। यानी कि यदि किसी व्यक्ति का किसी संपत्ति पर कब्जा नहीं है तो उसकी चोरी संभव नहीं है। यानी कि अगर कोई लावारिस वस्तु है, बिना दावे की वस्तु है, पड़ा हुआ माल है, तो उसकी चोरी नहीं होगी। अर्थात चोरी के लिए ये आवश्यक है कि वह वस्तु किसी व्यक्ति के क्या हो, पोजीशन में। जहाँ तक पोजीशन की बात है, पोजीशन विधिशास्त्र की सबसे कठिन संकल्पना है।
आपका आईपीसी की धारा 27 में यह उल्लिखित किया गया है कि कुछ दशाओं में जो लिपिक का कब्जा होगा या सेवक का होगा वह मालिक का माना जाएगा, और कुछ दशाओं में पत्नी का कब्जा पति का कब्जा माना जाएगा। बस इतना लिखना है, क्योंकि बहुत बड़ा चैप्टर है और उतना आप कंपटीशन में लिख नहीं सकते। आइए आपका कह सकते हैं कि तीसरा पॉइंट ये है कि ऐसी चल संपत्ति का कब्जेधारी की सम्मति के बिना हटाया जाना, इसका मतलब ये हुआ कि अगर कब्जेधारी की स्वतंत्र सम्मति से चल संपत्ति को हटाया गया है तो यह चोरी का अपराध <clears throat> नहीं होगा। चोरी का अपराध तब होगा जब कब्जेधारी की स्वतंत्र सम्मति के बिना उस संपत्ति को हटाया गया है। कब किसी व्यक्ति की सम्मति कब स्वतंत्र कही जाएगी, इसका उल्लेख सेक्शन सेवेंटी, सेक्शन 90 में है, 90 में दिया गया है। और अगर धारा 90 या सेक्शन 90 का उल्लंघन करके किसी की सम्मति पाई गई है तो वह वैध सम्मति नहीं कही जाएगी। यानी कि किस सेक्शन का वायलेशन करके 90, एक दो लाइन लिख सकते हैं। अगर तथ्य का भ्रम दिखाकर सम्मत पाई गई, भूल से पाली गई सम्मति या भय के अधीन पाई गई इत्यादि, तो वो कंसेंट या सम्मत स्वतंत्र सम्मत नहीं होगी। अगला पॉइंट आ जाए जो आपका चौथा पॉइंट है। हाँ, सम्मत जब भी लिखिए तो यहाँ एक्सप्लेशन एक ऐड कर दीजिए और वह एक्सप्लेशन नंबर फाइव ऐड करिएगा। यानी कि सम्मत लिखते समय कौन सा स्पष्टीकरण, पाँच, क्योंकि पांचों स्पष्टीकरण कहीं ना कहीं हमें क्या करना है, ऐड करना है। देखिए सम्मत में <clears throat> धारा 378 का एक्सप्लेशन नंबर पाँच यह स्पष्ट करता है कि सम्मति या तो एक्सप्रेस हो सकती है या इम्प्लाइड हो सकती है। यानी कि सम्मति या आपका रजामंदी कैसी हो सकती है, या तो एक्सप्रेस या इम्प्लाइड, यानी कि या तो अभिव्यक्त हो सकती है या विवक्षित। अब सम्मति कौन दे सकता है, इसको भी एक्सप्लेनेशन पाँच बताता है। या तो कब्जा रखने वाला व्यक्ति दे सकता है, या कह सकते हैं कि कब्जा रखने वाले व्यक्ति द्वारा अगर किसी को प्राधिकार दिया गया है वह भी सम्मति दे सकता है। आइए आपका चौथा आवश्यक तत्व चला जाए। चौथा आवश्यक तत्व है आपका बेईमानी का आशय। चोरी के लिए यह आवश्यक है कि संपत्ति हटाते समय, आप संपत्ति हटाते समय संपत्ति ले लेने का बेईमानी का आशय हो, डिसऑनेस्टली इंटेंशन हो। यदि संपत्ति हटाते समय बेईमानी का आशय नहीं है और बेईमानी का आशय बाद में हो जाता है, यानी कि पश्चातवर्ती आशय बेईमानी का है, अर्थात संपत्ति हटाने के बाद आशय बेईमानी का हो जाता है, तो उसे हम चोरी न कहकर चोरी नहीं कहेंगे। हाँ, क्या कह सकते हैं? आपराधिक दुर्विनियोग। ये सटीक लिखिएगा। बेईमानी का आशय, ये बेईमानी जो शब्द है, इस शब्द को आपका आईपीसी के सेक्शन 24 में स्पष्ट किया गया है और ये बताया गया है कि जब कोई व्यक्ति स्वयं को सदोष अभिलाभ कारित करने के लिए या किसी अन्य को सदोष हानि यानी कि रॉन्गफुल लाश कारित करने हेतु कार्य करता है, तब उसे बेईमानी से कार्य करते हुए कहा जाता है। चूँकि बीच में रॉन्गफुल गेन are लिखा है या लिखा है या रॉन्गफुल लॉस, तो इस विषय पर भी केस आया और वह केस हर हाल में लिखना है। और वह केस है K N Mehra versus state of Maharashtra. K N Mehra, याद रखिए ये केस ऐड करना है। K N Mehra versus state of Maharashtra के बाद में के एन मेहरा पर यह आरोप था कि वह भारत सरकार की जहाज़ को भारत सरकार की सम्मति के बिना उड़ाकर पाकिस्तान ले गया और पाकिस्तानी सरकार ने उस जहाज़ को जब्त कर लिया था और भारत को नहीं लौटाया, लेकिन केन मेहरा को भारत को लौटा दिया। केन मेहरा पर भारत सरकार के सम्मत के बिना भारत सरकार के जहाज़ की चोरी का आरोप लगाया गया। केन मेहरा कह रहा था कि हमें रांगफुल लाभ या बेनिफिट नहीं हुआ, यानी कि हमें कोई सदोष लाभ नहीं हुआ। और सरकार कह रही थी कि हमें सदोष हानि हुई है, यानी कि गलत तरीके से हमें नुकसान पहुंचाया गया है। ऐसी दशा में न्यायालय ने जो ये बीच में या शब्द है, इसकी व्याख्या की और कहा कि बेईमानी के लिए दोनों आवश्यक नहीं है, अगर कोई एक भी रहे तो बेईमानी कहा जाएगा। तो या तो चोर को लाभ हुआ हो और जिसकी संपत्ति थी उसको कोई नुकसान न हुआ हो तब भी चोरी, या जिसकी संपत्ति थी उसको नुकसान हुआ लेकिन चोर को कोई, माने जिसकी संपत्ति थी उसको नुकसान हुआ लेकिन चोर को कोई लाभ नहीं हुआ तब भी बेईमानी कहा जाएगा। और इस उदाहरण में केन मेहरा को कोई लाभ नहीं हुआ लेकिन भारत सरकार की क्या हुई थी हानि, अतः केन मेहरा चोरी के अपराध के लिए दंडित किया गया। तो बेईमानी के बाद आपका लास्ट है, चोरी के लिए यह आवश्यक है कि चल संपत्ति को हटाया गया हो और इरादा हटाते समय ले लेने का हो। क्या किया गया हो? संपत्ति को हटाया गया हो और इरादा क्या हो ले लेने का। भारत में संपत्ति का रंच मात्र यानी कि थोड़ा बहुत या जरा सा भी हटाना चोरी के लिए पर्याप्त माना गया है। यानी कि भारत में संपत्ति का पूरी तरह हटाना आवश्यक नहीं है, थोड़ा बहुत भी हटाना, आपका रंच मात्र भी हटाना चोरी के लिए पर्याप्त है और चोरी का अपराध हो जाएगा। हटाना शब्द को तीन स्पष्टीकरणों द्वारा स्पष्ट किया गया है। आपका वह एक्सप्लेशन जो है, एक्सप्लेशन टू, एक्सप्लेशन थ्री और एक्सप्लेशन फोर। देखिए पांचों स्पष्टीकरण कहीं ना कहीं हमने ऐड किया आवश्यक तत्व में, यही लिखते समय भी खासियत बरतनी है।
अब तीन जो ये स्पष्टीकरण है, आपका स्पष्टीकरण दो, स्पष्टीकरण तीन और स्पष्टीकरण चार, ये नोट्स जो भेजा गया है उसमें केवल उल्लेख किया गया है। आप चाहें तो नोट्स में आगे बढ़ा सकते हैं और तीनों अगर समय रहे तो तीनों स्पष्टीकरण लिख दीजिए, अच्छा रहेगा। भाई मैंने केवल उल्लेख किया है नोट्स में, लेकिन आप चाहें तो उसमें थोड़ा बहुत क्या कर सकते हैं, संशोधन। और देखिए एक्सप्लेशन टू, थ्री और फोर, दो देखिए। हटाना जो उसी कार्य द्वारा किया गया है जिससे पृथक्करण किया गया है, चोरी हो सकेगी। इसका मतलब ये हुआ कुल मिलाकर कि हट पृथक्करण करना और हटाना एक ही कार्य द्वारा हो सकता है। यह आवश्यक नहीं है कि अलग-अलग कार्य किया जाए, एक ही द्वारा एक ही बार में हो सकता है। एक्सप्लेशन नंबर तीन बताता है कि कोई व्यक्ति किसी चीज़ का हटाना कारित करता है, यह कहा जाता है जब वह उस बाधा को हटाता है जो उस चीज़ को हटाने से रोके हुई हो, या जब वह उस चीज़ को किसी दूसरी चीज़ से पृथक करता है तथा जब वह वास्तव में उसे हटाता है। फिर एक्सप्लेशन चार कहता है कि वह व्यक्ति जो किसी साधन द्वारा किसी जीव जंतु का हटाना कारित करता है, उस जीव जंतु को हटाता है, यह कहा जाता है। और आपका और जीव जंतु के साथ जो चीज़ें जुड़ी हैं उन सबको हटाता है। जैसे कि एक बैलगाड़ी का उदाहरण यहाँ दे सकते हैं। एक बैलगाड़ी है और उस बैलगाड़ी पर सामान लदा है और एक व्यक्ति इस इरादे से बैलों को हाँकता है ये बैल एक खास दिशा में चलेगा और आगे चलकर हम सामान क्या करेंगे, उतार लेंगे। तो किसको चलायमान किया, जानवर को, और उसी के साथ कौन चलायमान हो गई, वस्तु। भाई वस्तु भी चलायमान हो गई। तो ये जो आपका पॉइंट है ये जो हटाना माना जाएगा। यानी कि ज़रूरी नहीं है कि आप हाथ से ही हटाइए, किसी साधन से भी हटा सकते हैं। जीव जंतु को गतिमान करके भी आप संपत्ति को क्या कर सकते हैं, हटा सकते हैं। बैलगाड़ी का उदाहरण दे सकते हैं। इस प्रकार चोरी की परिभाषा और आवश्यक तत्व हो गया। अब जो क्वेश्चन यहाँ यूपी में बना है वह बना है कि चोरी को पुछल्ला बनता है ये कि क्या कोई व्यक्ति स्वयं की संपत्ति की चोरी चोरी कर सकता है।
तो आपका क्या जवाब रहेगा इस विषय पर? जहाँ तक भारत की बात है, भारत में कोई व्यक्ति स्वयं की संपत्ति की चोरी कुछ दशाओं में कर सकता है। चूँकि चोरी भारत में स्वामित्व के विरुद्ध अपराध न होकर कब्जे के विरुद्ध अपराध हैं, अतः कोई व्यक्ति जो स्वामी हो लेकिन कब्जाधारी न हो, स्वामी है लेकिन उस वस्तु का वो क्या नहीं है, कब्जाधारी, कुछ दशाओं में स्वयं अपनी ही संपत्ति की चोरी के लिए उत्तरदायी हो सकता है। जबकि इंग्लैंड में कोई व्यक्ति स्वयं अपनी संपत्ति की चोरी के लिए उत्तरदायी नहीं हो सकता। ये दस लाइन लिखेंगे। उसके बाद आपका एक उदाहरण अटैक करेंगे और उदाहरण वह दीजिएगा जो बेयर एक्ट में हो, यानी कि जो उदाहरण बेयर एक्ट में हो वह उदाहरण आप दीजिएगा। या तो आप मोबाइल का उदाहरण दे सकते हैं या टीवी का या घड़ी का, लेकिन जो बेयर एक्ट में है, चूँकि घड़ी का उदाहरण बेयर एक्ट में दिया गया है इसलिए घड़ी का उदाहरण अच्छा माना जाता है। और उदाहरण मैं बता रहा हूँ, उदाहरण सटीक लिखिएगा, दस लाइन। देखिए आपका, हम तो शॉर्टकट में ही बताएंगे। देखिए आपका कैसे उदाहरण को लिखना है भाई। ए एक व्यक्ति है, ए घड़ी का स्वामी है। क्या है? घड़ी का स्वामी। ए अपनी घड़ी को सुधार के लिए बी को देता है। ए घड़ी का स्वामी है और इसको सुधारने के लिए किसको दे देता है? बी को। बी घड़ी में सुधार करता है, यानी कि बी घड़ी में सुधार करता है। तत्पश्चात ए बी की अनुपस्थिति में बी की दुकान पर जाता है और बी की सम्मत के बिना उसकी दुकान से वह घड़ी लेकर लेकर चला आता। सुधार का पैसा नहीं देगा और क्या करेगा, अपनी घड़ी ले लेगा। तो ऐसी दशा में ए के मन में बेईमानी का आशय था और सभी आवश्यक तत्व जो चोरी के हैं पांचों मिल रहे हैं, अतः ए ने, ए भले स्वामी हो लेकिन अपनी ही घड़ी की चोरी के लिए वह क्या होगा, जिम्मेदार। ये उदाहरण जरूर दीजिएगा।
भाई पांचों तत्व मिल रहे हैं। घड़ी किसके कब्जे, चल संपत्ति है ही, किसके कब्जे में है? दुकानदार के। घड़ी को हटाया भी गया है, हटाते समय क्या था? बेईमानी का आशय कि हम सुधार का पैसा नहीं देंगे, और दुकानदार की सम्मत के बिना हटाया गया है, तो भले ए ओनर हो, भले ए स्वामी हो, लेकिन ए आपका घड़ी की चोरी के लिए, क्या अपनी ही घड़ी की चोरी के लिए क्या होगा? उत्तरदायी। ये समस्या ज़्यादा पूछी जा रही है और सतर्क रहना है। इसके बाद आपका करना क्या है, सोलह इलस्ट्रेशन दिए गए हैं और उसमें से भी आपका क्वेश्चन बनता है, आपका क्वेश्चन बनता है, जो क्वेश्चन बनता है वह आपका प्लेट का बनता है और पेड़ का भी बन जाता है। जार वाला उदाहरण पढ़ लीजिएगा और एक प्लेट का उदाहरण पढ़ना है। देखिए प्लेट का उदाहरण पढ़ना है, प्लेट का हम उदाहरण बता दे रहे हैं क्योंकि यहीं अटैक करता है। ए एक प्लेट का स्वामी है, मालिक है, और अपने नौकर बी को वह प्लेट देख रेख के लिए न्यस्त करता है और नौकर प्लेट का मिसयूज कर देता है, तो नौकर ने क्या कोई अपराध किया और किया तो कौन सा अपराध किया? तो पॉइंट आपको ये पकड़ना है कि अगर देख रेख शब्द लगा रहे न्यस्त के पहले तो नौकर द्वारा चोरी करा दीजिएगा, और अगर देख रेख शब्द न लगा रहे, केवल ये रहे कि मालिक प्लेट को अपने नौकर को क्या करता है, न्यस्त, पकड़े रहे पॉइंट, तो ये आपराधिक न्यास भंग का अपराध होगा, यानी कि क्रिमिनल ब्रीच ऑफ ट्रस्ट। फिर एक बार बताया जाए, अगर इस उदाहरण में देख रेख शब्द रहे कि मालिक सेवक को प्लेट देख रेख के लिए न्यस्त करता है तब चोरी कराइएगा, और एक शब्द न रहे, कौन सा, देख रेख, लेकिन क्या रहे, न्यस्त, केवल न्यस्त रहे, तो कौन सा अपराध सेवक द्वारा आप करा देंगे? तो वह जो अपराध होगा, कौन सा अपराध होगा, तो वह आपका अपराध होगा क्रिमिनल ब्रीच ऑफ ट्रस्ट, यानी कि आपराधिक आपका न्यास भंग। धन्यवाद।